पेंडरा रोड के गौरत पूर रेलवे फाटक में आज उस समय हड़कम पोर अफरा तफरी मज़ गई जब एक गिट्टी से लोड माल गाड़ी को इंजन से अलग करते हुए अचानक माल गाड़ी लुड़ते हुए चल पड़ी गाड़ी बाद में स्टॉपर पर खड़ी एक पुरानी श्रतिग्रस रेस्ट बोगी से टकरा गई टकर इतनी जोरदार थी कि रेस्ट बोगी स्टॉपर तोड़ते हुए फाटक में आ गई इस दोरान रेलवे फाटक पर यातायाद पूरी तरह से बादित हो गया अब चलते ह विस्तार से इस खबर की और मामला पेंडर रोड रेलवे स्टेशन के आउटर में स्थेत गौरकपूर रेलवे फाटक का है जहां पर मालगाड़ी को इंजन से अलग करने के दोरान एक बड़ा हाथसा हुआ मालगाड़ी इंजन से अलग करते ही लोड़कते हुए आगे बढ़ गई और आउटर पर खड़ी पुरानी श्रतिग्रस रेस्ट भोगी को टक्कर मारी टककर इतनी जोरदार थी कि रेस्ट भोगी से स्टोप पर तोड़ते हुए आगे निकल गई और रेलवे फाटक को श्रतिग्रस करते हुए रुख गए गटना की सूचना मिलते ही रेलवे के अधिकारी मोके पर पहुँच गए पिलहाल रेलवे फाटक में हाथसा होने के कारण इस सटक पर याता यात बादित है जबकि पेंडरा रोड कटनी रेल मार उप डाउन में इसका कोई असा नहीं हो रहा है देमेज कर दिया है और गेट जो है इसके चलते क्लोज हो गिया है मैं अपने स्टाथ के साथ यहां मवजूद हूँ और सुरच्छा बेवस्था का देख रहा हूं कोई किसी तरह की इसा लोगों को समझाया जा रहा है क्योंकि एक किसी का यह एक्सिडेंट हुआ है तो यहां मौके पर मजूद है इस तरह से भी सुरच्छा बेवस्था की जोगत परेजी हम रोग यहां पर तब कर देखना हूँ है रेल्वर पाटक पी बोरगपूर के किस प्राकार की घट्टा हुए यह देखते ही देखते हलका मच गया रहा है यहां जैसे मतला बोट इंजन अब हो गया तो तीनों खतम हो जाते आप अभी क्या इस्थिती यह बता रहे हैं पुरा जाम लग चुका है यह पूरा इस टापर तूटके यह निकल गई है गाड़ी आसीज देखने में दिख रहा है कि माल गाड़ी जो जली हुई पड़ी रही इस टापर तोल के बाहर आ लगवा किती भोगी रही माल गाड़ियों में अभी कोई रेलवे के पहुंचे हैं यहां पर मौकेम भी है अभी कारी वगएर तो है ताहब वगएर आ गहीं चलिए ठीक रहे हैं और योटी होते हुए चैन को भी तोड़ दिया है जो लगा गवा था उसको भी तोड़ते आगे न करें श्क़ुआ है तो प्रतम दश्टिया क्या दिख रहा है धलान में खड़ी होगाई की नहीं कर पाया क्या तो क्या लगता है कहां पर तक्निकी भूल हो गई जाच कव गया है अभी फिलाहल क्या इस्तिती यहां पर जाम की स्थिति बन चुकी है तो तो मैं बता सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए